प्रेरक प्रेम भंडार। वैलेंटाइन स्पेशल स्टोरी सच के बारे में लड़की और लड़के की दिल को छू लेने वाली कहानी, प्यार में वफादारी और सुंदरता के बारे में कहानी। प्रेरणादायक प्रेम कहानी, सुंदर लड़की और सेनापति, अच्छी नैतिक कहानी। पूरा देखें और सब्सक्राइब करें। एक बार एक लड़की और लड़के में प्यार हो गया। लड़की के माता पिता बहुत खुश नहीं थे इस रिश्ते के साथ तो लड़के ने फैसला किया केवल लड़की को ही नहीं बल्कि उसके माता पिता को भी भी। समय में लड़की के माता पिता एहसास हुआ कि वह एक अच्छा इंसान था और उनकी शादी के लिए राजी हो गए। जब माता पिता मान गए तो दूसरी समस्या खड़ी हो गई। लड़का आर्मी में था और जल्द ही युद्ध छिड़ गया। वह था एक साल के लिए विदेश भेजने के लिए कहा। उनके जाने से एक हफ़्ते पहले उनकी सगाई हुई थी। वे इस बात पर सहमत हुए कि वे एक बार शादी करेंगे। लड़का युद्ध से लौट आया। कुछ दिन बाद लड़की का एक्सीडेंट हो गया। जब वह जागी तो उसने उसे देखा माँ और पिता रो रहे हैं। उसने पाया कि वह मस्तिष्क की चोट से पीड़ित थी। उसके मस्तिष्क के कुछ हिस्से जो उसके चेहरे को नियंत्रित करते थे मांसपेशियाँ क्षतिग्रस्त हो गईं। उसका कभी प्यारा चेहरा अब विकृत हो गया था। उसका शरीर था इतने सारे घावों से ढका हुआ। शीशे में खुद को और अपने जख्मों को देखकर वह रो पड़ी और बोली, कल मैं खूबसूरत थी लेकिन आज यह सब चला गया है। वहीं और फिर उसने अपने मंगेतर को उनके वादे से मुक्त करने का फैसला किया। उसने नहीं किया चाहता हूँ कि वो उसे इस तरह देखे। एक साल तक लड़के ने कई चिट्ठियाँ लिखी, कई बार फोन किया लेकिन उसने जवाब नहीं दिया। एक साल के बाद लड़की की माँ अपने कमरे में चली गई और बोली, वो युद्ध से वापस आ गया है। वो है यहाँ आपसे मिलने के लिए। लड़की चिल्लाई, नहीं, कृपया उसे मेरे बारे में न बताएँ और उसे जाने के लिए कहें। माँ ने कहा, उसकी शादी हो रही है और वो यहाँ अपनी शादी का निमंत्रण देने आया है। यह कहकर माँ ने उसे लड़के की शादी का निमंत्रण पत्र थमा दिया। लड़की उदास थी, उसका दिल डूब गया। वह जानती थी कि वह अब भी उससे प्यार करती है लेकिन अब उसे उसे भूलना होगा। ढेर सारा उदासी, उसने इसे खोला और फिर उसने उस पर अपना नाम देखा। घबराकर उसने अपनी माँ से पूछा, यह क्या है? तभी युवक फूलों का गुलदस्ता लेकर उसके कमरे में दाखिल हुआ। उसने उसके बगल में घुटने टेक दिए और पूछा, क्या तुम मुझसे शादी करोगी? लड़की ने अपने हाथों से अपना चेहरा ढक लिया और बोली, मत देखो। प्लीज़, मैं सुंदर नहीं हूँ इसके बाद। मैं बुरा दिखता हूँ, युवक ने उत्तर दिया, आपकी अनुमति के बिना आपकी माँ ने मुझे आपकी तस्वीरें भेजी।
जब मैंने तस्वीरें देखी तो कुछ भी नहीं बदला है। आप अभी भी एक ऐसे व्यक्ति हैं जिससे मैंने प्यार महसूस किया। आप अब भी पहले की तरह खूबसूरत हैं। मैं तुमसे प्यार करता हूँ। वैलेंटाइन स्पेशल स्टोरी सच के बारे में लड़की और लड़के की दिल को छू लेने वाली कहानी प्यार प्यार में वफादारी और सुंदरता के बारे में कहानी। प्रेरणादायक प्रेम कहानी, सुंदर लड़की और सेनापति, अच्छी नैतिक कहानी। हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें।